Hello everyone, Great Online Academy पे आपका स्वागत है। मेरा नाम है रविंद्र। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं हिस्ट्री के Top MCQs का पार्ट सेकंड वीडियो। तो चलिए करते हैं हमारे वीडियो को स्टार्ट। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लेना, इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। तो प्लीज़ आप like and share and subscribe ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए करते हैं हमारा video start. So the first question हमारा जो है आज, so the first question is, in which year was the Jana Gana Mana adopted as the national anthem? किस वर्ष में जन गण मन को राष्ट्रगान के तौर पर स्वीकार किया गया था? So the answer is C 1950। अगर बात करें इसके फैक्ट्स की, तो Jana Gana Mana originally composed in Bengali, इसको ओरिजिनली बंगाली में लिखा था रविन्द्रनाथ टैगोर ने, और इसका जो हिंदी वर्जन है वो हमारे संविधान सभा के द्वारा नेशनल एंथम राष्ट्रगान के तौर पे 24 जनवरी 1950 को स्वीकार किया गया था। इसको सबसे पहले जो गाया गया है वो कलकत्ता सेशन में गाया था। इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो कलकत्ता सेशन था 1911 का, उसमें सबसे पहले राष्ट्रगान को गाया गया है। अगर बात करें अगले फैक्ट की, तो 24 जनवरी 1950 को राजेंद्र प्रसाद ने जन गण मन को नेशनल एंथम घोषित किया था। हमारे रिपब्लिक ऑफ इंडिया का नेशनल एंथम जन गण मन को 24 जनवरी 1950 को घोषित किया गया था। ये डेट आप लोग ज़रूर याद रखिएगा। तो चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Who defeated Marathas in the third battle of Panipat? किसने मराठाओं को पानीपत के तीसरे युद्ध में हराया था? So the answer is Afghans. अगर बात करें इसके फैक्ट्स की, the third battle of Panipat was fought on fourteenth January 1761। 1761 में 14 जनवरी को हमारा पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था। ये बहुत सारे एग्जाम्स में एग्जैक्ट डेट पूछी जाती है, तो आप लोग इसको ज़रूर याद रखिएगा। ये अफगान फोर्सेस जो थी, अहमद शाह अब्दाली, अहमद शाह अब्दाली को अहमद शाह दुर्रानी भी कहते हैं। जो अफगान फोर्सेस है अहमद शाह अब्दाली की, उसने मराठाओं को इस युद्ध में हराया था, या कह सकते हैं कि हराया कम्प्लीटली नहीं उसको कहते हैं, उसको कहेंगे कि इनका मैक्सिमम डिस्ट्रक्शन किया था, सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्शन, जिसके बाद मराठाओं को खड़े होने में बहुत टाइम लगा था। So third battle of Panipat मराठाओं की हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा विनाशकारी बैटल है। तो इसमें एक चीज़ और है कि अगर मराठाओं ने अहमद शाह अब्दाली को रोका नहीं होता तो अहमद शाह अब्दाली हमारा दिल्ली पे कब्जा करता। सो अगर हम इंडियन टर्म्स में बात करें तो मराठाओं के वजह से ही अहमद शाह अब्दाली जो अफ़गानी रूलर था उसका इंडिया पे कब्जा नहीं हुआ था। सो ये हमारे लिए एक प्राउड का मोमेंट है। बट अगर हिस्टोरिकल फैक्ट की बात करें तो इसमें मराठाओं का बहुत ही नुकसान हुआ था, जिसको रिकवर करने में लोगों को बहुत टाइम लगा था। So the forces led by Ahmad Shah Durrani, Ahmad Shah Durrani means Ahmad Shah Abdali, they are the same name. The forces led by Ahmad Shah Durrani came out victorious after destroying several Maratha led by Balaji Baji Rao. मराठाओं का जो लीडर था वो था Balaji Baji Rao. The extent of losses on both the sides is heavily disputed by historians, but it is believed that 60 to 70,000 were killed in fighting from both sides. अगर दोनों साइड के डिस्ट्रक्शन की बात करें तो कम से कम 60,000 लोगों की जान चली गई थी। अगर इस आंकड़े को अगर आप लोग ध्यान से समझेंगे तो जनरली जो हमारा फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत हुआ था या सेकंड बैटल ऑफ पानीपत हुआ था, उसमें दोनों में कभी इतना डिस्ट्रक्शन नहीं हुआ था। अगर हम फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत की बात करें तो उसमें तो बहुत ही कम डिस्ट्रक्शन हुआ था, और सेकंड बैटल ऑफ पानीपत में भी बहुत ही कम हुआ था। फर्स्ट बैटल ऑफ, अ, पानीपत में इब्राहिम लोदी हार गए थे बाबर से, तो उसमें ज़्यादा जो है दोनों बार मुगलों में मेन किंग को उन्होंने हराया था, सोल्जर्स की डेथ उतनी नहीं हुई थी। But third battle of Panipat में सोल्जर्स की डेथ बहुत ज़्यादा हुई थी। तो इस फैक्ट्स को आप लोग ज़रूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन कई बार RRB एंड SSC दोनों में आते हैं। सो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। So the next question is, सो द नेक्स्ट क्वेश्चन आज का लेते हैं, who was the first governor general of Bengal? Bengal का पहला गवर्नर जनरल कौन था? बहुत सारे student governor general of Bengal और गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया में कंफ्यूज करते हैं। So the governor general of Bengal जो सबसे पहला, जो अंग्रेजों का फर्स्ट गवर्नर जनरल, जिसको ईस्ट इंडिया का भी गवर्नर जनरल कहते हैं, वो बंगाल में ही सबसे पहली प्रेसिडेंसी या सबसे पहला रूल ब्रिटिशर्स का बंगाल में हुआ था। गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया तो बहुत बाद में बने हैं, 1828 में बने थे हमारे लॉर्ड विलियम बेंटिक, और गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बहुत पहले बने हैं। तो आपको बताना है गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन था पहला। सो, अगर बात करें आंसर की, so the answer is Warren Hasting, जो हमारे पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल थे या first governor general of East India Company भी कहते हैं, वो थे वॉरेन हेस्टिंग। सो अगर बात करें फैक्ट्स की, so Warren Hasting took the charge as the governor general of Bengal on 20 October 1773। ये डेट आपको बहुत ध्यान से याद रखनी है कि जो सबसे पहला आधिपत्य अंग्रेजों का हुआ था वो 1773 में हुआ था बंगाल में। So first governor general East India Company का वॉरेन हेस्टिंग 1773 में गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बने थे। अगर बात करें इनके कुछ और क्वेश्चंस की जो वॉरेन हेस्टिंग से रिलेटेड हैं, सो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 जो सबसे पहला गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था 1773 का, वो था रेगुलेटिंग एक्ट, वो वॉरेन हेस्टिंग के टाइम पे ही पास हुआ था 1773 में ही। और अगर बात करें वॉरेन हेस्टिंग्स के बारे में, तो इन्होंने जो डुअल गवर्नमेंट थी बंगाल की, उसको इन्होंने बैन किया था। डुअल गवर्नमेंट क्या थी, पहले क्या था, दीवान शाही एंड निज़ाम शाही। दीवान शाही क्या थी, कॉरपोरेशन जो टैक्स को कलेक्ट करते थे, और निज़ाम शाही थी जो सिर्फ शासन करते थे। तो वॉरेन हेस्टिंग जब आए थे उन्होंने दीवान शाही और निज़ाम शाही को ख़त्म कर दिया था और पूरा रूल अपने ऊपर ले लिया था। सो ये सबसे पहले थे जिन्होंने अंग्रेज़ों का पूरा रूल बंगाल की प्रोविंस पे लागू किया था।
अगर बात करें और फैक्ट्स की तो दीवानी एंड फौजदारी अदालत at district level in Bengal province was started by Warren Hastings. Diwani and Faujdari अदालत, दीवानी अदालत की बात करें तो ये एक तरीके का रेवेन्यू या सिविल कोर्ट था, जिसमें रेवेन्यू के केसेस और सिविल केसेस लिए जाते थे। ये सिविल कोर्ट था। और फौजदारी अदालत जो है वो एक क्रिमिनल कोर्ट था, जिसमें क्रिमिनल या कोई क्राइम किसी ने किया है तो वो सारी जो चीज़ें हैं वो फौजदारी अदालत में ली जाती थी। सो इंडिया में जो अदालत का प्रॉपर फॉर्मल सिस्टम था वो वॉरेन हेस्टिंग ने ही चालू किया था। अगर बात करें अगले फैक्ट की तो वॉरेन हेस्टिंग को हाउस ऑफ कॉमन्स से हटा दिया गया था। लंदन में जो हाउस ऑफ कॉमन्स है उनमें इनके खिलाफ मुकदमा चला था और उन्होंने वॉरेन हेस्टिंग को गद्दी से हटा दिया था। उसका रीज़न था जो महाराज नंद कुमार थे उनकी हत्या का आरोप वॉरेन हेस्टिंग्स पे लगा था। महाराज नंद कुमार एक टैक्स कलेक्टर थे, इनको मारने का आरोप वॉरेन हेस्टिंग्स पे लगा था। सो ये थी वॉरेन हेस्टिंग्स से रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट बातें। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। In which year did the Indian National Congress pass the resolution of total independence? किस वर्ष में इंडियन नेशनल कांग्रेस ने टोटल इंडिपेंडेंस मतलब पूर्ण स्वराज का बिल पास किया था? सो द आंसर इज, अगर बात करें इसके फैक्ट्स की, so in year 1929 Irwin Declaration passed which states that India would be granted dominion status in future. Irwin Declaration जो 1929 का है उसमें यह कहा गया था कि भारत को डोमिनियन स्टेटस मिलेगा जब हम लोग भारत छोड़ के जाएंगे तो हम लोग भारत को डोमिनियन स्टेटस दे के जाएंगे, जिसका मतलब था कि आधा राज्य भारतीयों के पास होगा, लेकिन जो किंग, जो क्वीन होगी, जो सुप्रीम जो पावर होगी वो ब्रिटिशर्स के हाथ में होगी। सो इंडियन नेशनल कांग्रेस ने अपना जो मांग है उसको बदल दिया था 1929 में, और उन्होंने कहा कि मुझे ये डोमिनियन स्टेटस हमें नहीं चाहिए, हमें पूर्ण स्वराज चाहिए। बल्कि इंडियन नेशनल कांग्रेस बहुत लंबे समय से डोमिनियन स्टेटस की ही मांग कर रही थी, बट 1929 में अचानक से इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग की। सो जो एक तरीके का बहुत ही बड़ा ब्रिटिशर्स के लिए सरप्राइज था। अगर बात करें अगले फैक्ट की, सो, एक फैक्ट और जो हमारा निकल के आता है, सो जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है जिसको अफेक्ट में लाया गया है 26 जनवरी 1950 से। सो ये जो 26 जनवरी की डेट है ये इसलिए चुनी गई है क्योंकि 26 जनवरी 1929 को ही इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग की थी। सो उस डेट के सिग्निफिकेंस को बढ़ाने के लिए हमारे संविधान को भी उसी दिन से लागू किया गया था, उसी डेट पे, उसी दिन से नहीं, 26 जनवरी को लागू किया गया था। अगर बात करें अगले क्वेश्चन की, so who completed the construction of Qutub Minar? किसने कुतुब मीनार का कंस्ट्रक्शन कंप्लीट किया था? So the answer is Iltutmish. अगर बात करें इसके फैक्ट की, सो अराउंड 1192 Qutubuddin Aibak invited Qutub Minar but the but he only got to complete the basement. 1192 में जब सेकंड बैटल ऑफ तराइन हुआ था जिसमें पृथ्वीराज चौहान हार गए थे मोहम्मद गोरी से, so Qutubuddin Aibak was the slave of Muhammad Ghori. और जब मोहम्मद गोरी की डेथ हो गई उसके बाद, तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने बोला कि हम कुतुब, कुतुब मीनार को बनवाएंगे दिल्ली में, जब हमारा दिल्ली पे शासन हो गया है तो हम कुतुब मीनार को यहाँ पे एक बनवाएंगे जिससे हमारे विक्ट्री को रिप्रेजेंट कर सकें। जो लास्ट हिंदू रूलर है पृथ्वीराज चौहान, उसको हमने मार दिया या उसकी डेथ हो गई है, तो एक इस्लामिक रूल को रिप्रेजेंट करने के लिए इन्होंने कुतुब मीनार को बनवाया था। जो हमारे पृथ्वीराज चौहान है, इनको लास्ट हिंदू रूलर, रूलर भी कहा जाता है क्योंकि उस वक्त और कोई भी हिंदू रूलर नहीं था जो दिल्ली की गद्दी पे बैठ सकता था, इसलिए इसको लास्ट हिंदू रूलर कहते हैं पृथ्वीराज चौहान को। सो बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि शायद दूसरा कोई हिंदू रूलर नहीं था, तो ऐसा नहीं है, लेकिन ऐसा कोई हिंदू रूलर नहीं था जो दिल्ली पे कब्जा कर सके। सो सारे इस्लामिक लोगों को दिल्ली चाहिए थी क्योंकि वो बहुत पहले से जो भी इन्वेडर्स हमारे पास आ रहे थे सब दिल्ली पे ही कब्जा करना चाहते थे। सो इसीलिए लास्ट हिंदू रूलर को डेथ करने के बाद, मारने के बाद कुतुब मीनार का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ था। लेकिन ये कंस्ट्रक्शन कुतुबुद्दीन ऐबक ने सिर्फ बेसमेंट का करवाया था और इसका जो कंप्लीट कंस्ट्रक्शन है वो इल्तुतमिश ने करवाया था, जिसमें इन्होंने तीन और स्टोरी, तीन और मंजिलें कुतुब मीनार में ऐड की हैं।
प्रेजेंट में आप वहाँ जाएंगे तो अभी जो स्ट्रक्चर है कुतुब मीनार का वो फिरोज शाह तुगलक का बनवाया हुआ है। बट अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि किसने कुतुब मीनार बनवाया है, so the answer is Iltutmish. अगर बात करें हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की, so the next question is which ruler started the first coin of gold? किस रूलर ने पहले स्वर्ण की मुद्राएं इशू की थी या शुरू की थी? So the answer is Kanishka. Kanishka the Kushan king, Saka era जिनके नाम पे इन्होंने स्टार्ट किया था साका इरा को, उन्होंने ही सबसे पहले स्वर्ण मुद्राएं चलवाई थी। उसके पहले सिल्वर या कॉपर की ही जो कॉइन्स थी वो इंडिया में चलती थी। सो अगर बात करें फैक्ट्स की, so Kanishka the Kushan issued the first gold coin to appear in India. Kanishka ने सबसे पहली स्वर्ण मुद्राएं चलवाई हैं। चंद्रगुप्त टू जो गुप्ता एम्पायर के रूलर थे, उन्होंने पहली सिल्वर कॉइन्स चलवाई थी। अगर ये सारे फैक्ट्स आपको ध्यान रखना है, पहली अगर सिल्वर कॉइन्स की बात करेंगे तो चंद्रगुप्त टू, पहले स्वर्ण मुद्राओं की बात करेंगे तो कनिष्क। अगर हम बात करेंगे पहले रूपी कॉइन, जिस कॉइन का नाम रूपी था, वो किसने चलवाई थी, या रूपी वर्ड हमारे इंडिया में जो हम रुपीज़ यूज़ करते हैं ये किसकी देन है, तो ये शेर शाह सूरी, शेर शाह सूरी ने सबसे पहले रूपी नाम का सिक्का चलवाया था। और अगर बात करें लेड कॉइन्स की, तो सतवहंस, सतवहंस जो हैं इन्होंने सबसे पहले लेड की कॉइन्स चलवाई थी। और अगर बात करें टोकन करेंसी, तो token currency was started by Muhammad bin Tughlaq. Token currency का मतलब है कि ना तो सिल्वर ना गोल्ड कुछ भी नहीं है, बट उसके इक्विवेलेंट हम आपको एक टोकन देंगे जिसकी वैल्यू उसी के बराबर है। जो आज के इंडिया में हम लोग यही चीज़ यूज़ करते हैं। हम दस रुपए का कोई सामान लेके नहीं घूमते या दस रुपए का सोना लेके नहीं घूमते, हम दस रुपए की नोट लेके घूमते हैं, जिससे कि हम ये बता सकते हैं कि ये इतने वैल्यू के बराबर है। सो द टोकन करेंसी जो आज इंडिया में या पूरे वर्ल्ड में टोकन करेंसी चलती है, उसको इंडिया में मोहम्मद बिन तुगलक ने स्टार्ट किया था।
अगर बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, which region of today Satavahana empire related to? आज के किस भूभाग से सातवाहन एम्पायर का रिलेशन है, किससे इनका, कहाँ पे इनका अंपायर था? So the answer is Maharashtra. अगर बात करें इसके फैक्ट्स की, so the Satavahana kingdom mainly comprise of the present day Andhra Pradesh, Telangana and Maharashtra. आज के आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और महाराष्ट्र में ही सातवाहन अंपायर था। It means Satavahana empire is the empire of South India. Simuka is the founder of this empire and Gautamiputra Satakarni was the famous king of this dynasty. सबसे जो फेमस किंग है वो गौतमी पुत्र हैं। इनकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज थी वो थी प्राकृत लैंग्वेज। ये प्राकृत लैंग्वेज बहुत ही पुरानी लैंग्वेज है। ये ऋग्वैदिक पीरियड से ही प्राकृत लैंग्वेज। अगर बात करें कि क्या संस्कृत से भी पुरानी है, तो ऐसा नहीं है। संस्कृत लैंग्वेज को ही सबसे ओल्डेस्ट लैंग्वेज माना जाता है, लेकिन Prakrit language next oldest language है। जो अगर सेकंड ओल्डेस्ट लैंग्वेज की बात करें तो वो प्राकृत है। So the official language Satavahana की प्राकृत थी। ये बात आपको ध्यान रखना है। ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following is the oldest dynasty of India? सबसे पुरानी डायनेस्टी, सबसे पुराना साम्राज्य भारत का कौन सा है? So the answer is Haryanka dynasty. अगर बात करें इसके फैक्ट्स की, so Bimbisara was the founder of Haryanka dynasty. जो आज जो मगध है, जो मगध किंगडम है, जो पूरे पाटलिपुत्र में फैला हुआ था, जो सबसे पहला साम्राज्य था मगध का, वो था हर्यंक डायनेस्टी का, जिसके फाउंडर बिंबिसार थे। और इनकी राजधानी उस वक्त मगध की होती थी राजगीर। जो अजात शत्रु है, जो अपने पिता को हटाया था इन्होंने गद्दी से, मार मार के इनकी जान लेके इनको हटा दिया गया था बिंबिसार को। सो अजात शत्रु इस पूरे साम्राज्य के सबसे बड़े किंग, जिन्होंने मगध को सबसे ज़्यादा शक्तिशाली बनाया था उस वक्त, तो सबसे बड़े किंग अजात शत्रु हैं।
और जो हमारी पहली बुद्धिस्ट काउंसिल थी उसमें अजातशत्रु ही सबसे पहले राजा थे जिन्होंने पहले बुद्धिस्ट काउंसिल के लिए अरेंजमेंट किया था। हमारी पहली बुद्धिस्ट काउंसिल राजगीर में ही हुई थी, जिसका अरेंजमेंट अजातशत्रु ने किया था। So the royal patron was Ajatashatru. और अगर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें हर्यंक डायनेस्टी से, so the Udayin the son of Ajatashatru founded the city of Pataliputra. Pataliputra मतलब प्रेजेंट डे पटना। सो जो पटना है उसकी फाउंडेशन उदयन ने की थी। ये भी एग्जाम्स में बहुत बार आता है। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The first dynasty of Vijayanagar kingdom was. Vijayanagar जो किंगडम है उसकी पहला साम्राज्य कौन सा था? So the answer is Sangam dynasty. Vijayanagar empire जो कि साउथ इंडिया का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट एम्पायर था, जिस जो चार एजेस में डिवाइडेड है। सो इनका जो सबसे पहला साम्राज्य था वो था संगम, और वो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट भी था Sangam age. So Vijayanagar empire की अगर बात करें तो इस चार एजेस में डिवाइडेड है, Sangam age, Saluva age, Tuluva age and Aravidu age. Sangam age के जो फर्स्ट डायनेस्टी थी संगम एज, विजयनगर एम्पायर की पहली डायनेस्टी, इसमें Harihar first and Bukka first were the king of Sangam age. जो फेमस किंग है वो हरिहर फर्स्ट है। इन पे क्वेश्चंस आते हैं कि Harihar first and Bukka first were the king of which age. So the answer is Sangam age. Vijayanagar empire जो कि तुंगभद्र रिवर के किनारे है, वो सबसे बड़ा एम्पायर था साउथ इंडिया का, और इसमें जो सबसे बड़ी साम्राज्य थी वो संगम एज थी, जिसकी राजधानी थी हम्पी। हम्पी कर्नाटका में है और संगम एज में विजयनगर एम्पायर की कैपिटल हम्पी थी। अगर बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, Chauri Chaura incident is related to. Chauri Chaura incident किससे रिलेटेड है? So the answer is non cooperation movement, असहयोग आंदोलन से रिलेटेड है चौरी चौरा इंसिडेंट। सो अगर बात करें चौरी चौरा में क्या हुआ था, सो चौरी चौरा में एक स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल्स ने जो शांतिपूर्ण तरीके से अपना असहयोग आंदोलन में जो अपना विद्रोह जाहिर कर रहे थे, वो चौरी चौरा जो गोरखपुर के पास है, वहाँ के पुलिस स्टेशन के पास उनको ब्लॉक कर दिया गया था। सो उसके बाद उनको जाने नहीं दिया गया। फिर वो लोग वहाँ पे बहुत ही वायलेंट हो गए। फिर उसमें 22 जो पुलिस कर्मी हैं, जो 22 पुलिसमैन हैं, और पूरे स्टेशन को उस भीड़ ने आग लगा दी थी, जिसके बाद नॉन कॉपरेशन मूवमेंट वायलेंट हो गया। गांधी जी को लगा कि अगर इस तरीके से सारे लोग वायलेंट हो जाएंगे तो फिर कुछ भी नहीं बचेगा। गांधी जी का सिद्धांत था an eye for an eye makes the whole world blind. यदि आंख के बदले आंख मांगोगे तो पूरी दुनिया अंधी हो जाती है। सो इसीलिए गांधी जी वायलेंस को बिल्कुल भी समर्थन नहीं करते थे। बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से वो सारी चीज़ों को चलाते थे, सारे आंदोलन को चलाते थे, जिससे कोई भी दुनिया में कोई भी दूसरी पावर थी उससे भी गांधी जी को हमेशा सहयोग मिलता था, हमेशा हेल्प मिलती थी, क्योंकि वो ह्यूमैनिटी पे बेस्ड काम कर रहे थे। सो चौरी चौरा इंसिडेंट के बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था। अगर बात करें चौरी चौरा इंसिडेंट की, तो ये फोर्थ फरवरी फरवरी को हुआ है 1922 में। कई बुक्स में आपको फिफ्थ फरवरी 1922 भी मिलेगा, बट फोर्थ फरवरी के लेट नाइट में ये इंसिडेंट हुआ था। और अगर बात करें इस इंसिडेंट के जस्ट एक हफ्ते के बाद 12 फरवरी को गांधी जी ने चौरी चौरा इंसिडेंट के बाद असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था। और इस वापसी के बाद सुभाष चंद्र बोस, जिनको सभी लोग जानते हैं, ये हमारे इंडियन नेशनल आर्मी के फाउंडर थे, इन्होंने कहा था कि असहयोग आंदोलन वापस ले लेने से एक राष्ट्रीय आपदा आ गई है, जिसको रिकवर करने में हमें बहुत टाइम लगेगा, हम दोबारा से ऐसा आंदोलन क्रिएट नहीं कर पाएंगे। ऐसी हेल्प इसी के बाद असहयोग आंदोलन में ही बहुत सारे लोग फिर गांधी जी से सैड हो गए, जैसे कि भगत सिंह एंड अदर जो हमारे एच एस आर ए हैं, एच एस आर ए के जितने मेंबर्स थे उन्होंने अलग ग्रुप बनाया था, जिनका मानना था कि शांतिपूर्ण तरीके से हमें आज़ादी नहीं मिलेगी, हमें सेल्फ डिफेंस करना पड़ेगा, आत्मरक्षा। सो इसी इंसिडेंट के बाद ये सारी चीज़ें हुई थी।
क्योंकि पहले सभी लोग मानते थे कि शांतिपूर्ण तरीके से ही आज़ादी मिलेगी, बट उसके बाद सभी लोग ऐसा मानना छोड़ दिए। So thank you for watching my video. Signing off Ravindra Srivastava. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।